हेलो दोस्तों, लूसेंट rajasthan gk की इस वीडियो में आपका वेलकम है दोस्तों। तो आज डिस्कस किए जाएंगे 180 महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं, क्योंकि बार-बार एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं दोस्तों, और आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं दोस्तों। ये वीडियो पूरा वीडियो को देखिए दोस्तों, और अभी तक Study Read Out चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, सफ़ेद सीमेंट का कारखाना कहाँ स्थित है? तो ये गोटन नागौर में स्थित है और ये राजस्थान के अंदर पहला सफ़ेद सीमेंट का कारखाना है। नेक्स्ट है, भारत सरकार का उपक्रम इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड कहाँ स्थित है? तो ये कोटा जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर परियोजना का 40% हिस्सा राजस्थान में है जिसकी लंबाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है 576 किलोमीटर इसकी लंबाई है, जो कि दिल्ली और मुंबई से जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो परियोजना जो विकसित की जा रही है उसका जो 40% जो हिस्सा है वह राजस्थान में है और इसकी जो लंबाई है वह 576 किलोमीटर है कॉरिडोर की। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रथम सहकारी बैंक की स्थापना कहाँ की गई? तो डींग भरतपुर में की गई थी पहले सहकारी बैंक की स्थापना। नेक्स्ट है, किस शहर को राजस्थान राज्य की औद्योगिक नगरी कहा जाता है? तो कोटा शहर को कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स स्थित है, तो ये सांगानेर जयपुर में स्थित है एयर कार्गो कॉम्प्लेक्स राजस्थान में। राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स को स्थापित किया गया है, तो चित्तौड़गढ़ जिले के कपासन में स्थापित किया गया है राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर को। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वप्रथम 1964 में वनस्पति घी उद्योग कहाँ स्थापित किया गया? तो भीलवाड़ा में स्थापित किया गया था। सर्वप्रथम जो वनस्पति घी होता है उसका उद्योग कब स्थापित किया गया था? 1964 ईस्वी में। नेक्स्ट है, सहकारी शिक्षा एवं प्रबंध के लिए संस्था स्थापित की गई है, तो जयपुर में स्थापित की गई है सहकारी शिक्षा और प्रबंध के लिए संस्था। नेक्स्ट है, राजस्थान वित्त निगम जिसे आरएफसी बोलते हैं की स्थापना कब हुई? तो इसकी 17 जनवरी 1955 ईस्वी को हुई थी राजस्थान वित्त निगम की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रारंभ सबसे पहले कब और कहाँ हुआ? तो 28 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को हुआ था और कहाँ से हुआ था? नसीराबाद से हुआ था। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजपूताना की रियासत जयपुर का शासक कौन था? तो राम सिंह द्वितीय था। अठारह सौ सत्तावन के समय जब राजपूताना की जयपुर में रियासत थी उस टाइम पे राम सिंह द्वितीय यहाँ का शासक था। नेक्स्ट है, आउवा के किले के दरवाजे पर किस पॉलिटिकल एजेंट को लटकाया गया? तो मैक मॉनसन को लटकाया गया था आउवा के किले पर। जो पॉलिटिकल एजेंट था उसका नाम है मैक मॉनसन को। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोह के समय राजस्थान के कितने सैनिक छावनियाँ थी? तो कुल मिलाकर छह सैनिक छावनियाँ थी राजस्थान राज्य में। इनमें फर्स्ट है नसीराबाद, दूसरी है निम्बच, तीसरी है एरिनपुरा, चौथी है खेरवाड़ा, पांचवी है ब्यावर और छठी है देवली। तो इस प्रकार से छह छावनियाँ थी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय। नेक्स्ट है, उर्स मेला कहाँ लगता है? तो ये अजमेर में लगता है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर। नेक्स्ट है, हिंदू सिख सद्भावना का मेला कहाँ लगता है? तो कोलायत में लगता है, बीकानेर में, जहाँ पर हिंदू और सिख सद्भावना का मेला लगता है। नेक्स्ट है, गणगौर का मेला कब मनाया जाता है? तो चैत्र शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है गणगौर का मेला। नेक्स्ट है, बादशाह का मेला कहाँ बढ़ता है? तो ब्यावर में बढ़ता है बादशाह का मेला। नेक्स्ट है, रानी सती का मेला किस जिले में बढ़ता है? तो झुंझुनू जिले में बढ़ता है रानी सती का मेला। नेक्स्ट है, शाकंभरी माता का मेला किस जिले में बढ़ता है? तो सीकर जिले में बढ़ता है। नेक्स्ट है, मिट्टी के बर्तन किस लोक देवता के प्रतीक है? तो शीतला माता जो लोक देवता है उनके प्रतीक है मिट्टी के बर्तन। नेक्स्ट है, भरतरी का मेला किस जिले में बढ़ता है? तो अलवर जिले में बढ़ता है। नेक्स्ट है, सहरिया जाति का कुंभ कहलाता है। तो सीताबाड़ी जो कि बारह जिले में स्थित है उसे कहते हैं सहरिया जाति का कुंभ। नेक्स्ट है, राजस्थानी इतिहास का पितामह कौन कहलाता है? तो कर्नल जेम्स टोड को कहते हैं राजस्थानी राजस्थानी इतिहास का पितामह। नेक्स्ट है, संयुक्त व्रत राजस्थान संघ का नाम राजस्थान कब पड़ा? तो 26 जनवरी 1950 को पड़ा था राजस्थान नाम संयुक्त व्रत राजस्थान का। नेक्स्ट है, किस दिन सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी गिरती है? तो 21 जून का जो दिन होता है उस दिन गिरती है कर्क रेखा पर सूर्य की किरणें बिल्कुल सीधी। नेक्स्ट है, छप्पन के मैदान के निर्माण कौन सी नदी करती है? तो माही नदी करती है छप्पन के मैदान का निर्माण। नेक्स्ट है, राजस्थानी बोलियों का सर्वप्रथम वर्णन किया तो सर जॉन अब्राहिम ग्रियर्सन ने किया था सबसे पहले राजस्थानी बोलियों का वर्णन। नेक्स्ट है, भवाई नृत्य के जन्मदाता कौन है? तो बागा जी है भवाई नृत्य के जन्मदाता। नेक्स्ट है, चरी नृत्य किस क्षेत्र से संबंधित है? तो किशनगढ़ क्षेत्र से संबंधित है चरी नृत्य। नेक्स्ट है, नवाब फैजुल्ला के समय प्रारंभ चार बेत लोक गायन शैली है जिसका प्रधान केंद्र कहाँ है? तो टोंक जिले में स्थित है प्रधान केंद्र। शैली का नाम है चार बेत लोक गायन शैली, जो कि शुरू की गई थी नवाब फैजुल्ला के समय। नेक्स्ट है, जसनाती संप्रदाय की उत्पत्ति किस जिले में हुई? तो बीकानेर जिले से हुई थी जसनाती संप्रदाय की उत्पत्ति। नेक्स्ट है, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? तो 1938 ईस्वी में हुई थी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना। नेक्स्ट है, उदय सिंह की छतरी कहाँ बनी हुई है? तो गोगुंदा में स्थित है उदय सिंह की छतरी। नेक्स्ट है, किस महारानी के जौहर को चित्तौड़गढ़ का दूसरा साका भी कहा जाता है? तो हाडी रानी कर्मवती के जौहर को कहा जाता है चित्तौड़गढ़ का जो किला है उसका दूसरा साका भी। नेक्स्ट है, बिठोरा का युद्ध कब हुआ? तो सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था बिठोरा का युद्ध। नेक्स्ट है, प्रतिहार वंश का केंद्र है, तो मारवाड़ जो क्षेत्र है वह है प्रतिहार वंश का केंद्र। नेक्स्ट है, यादव करौली राजवंश के संस्थापक कौन है? तो अर्जुन पाल थे करौली राजवंश के संस्थापक। नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप की संकटकालीन राजधानी थी, तो चावंड उदयपुर थी संकटकालीन राजधानी महाराणा प्रताप की। नेक्स्ट है, कुंभा का निवास स्थल था, तो कटारगढ़ था कुंभा का निवास स्थल। नेक्स्ट है, राजस्थान का भीष्म पितामह कहा जाता है, तो कुंवर चूड़ा को कहा जाता है राजस्थान का भीष्म पितामह। नेक्स्ट है, चित्तौड़ में विजय स्तंभ का मुख्य सूत्रधार था, तो जेता था मुख्य सूत्रधार जिसने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? तो अत्रि थे कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता। नेक्स्ट है, मारवाड़ का प्रथम प्रतापी शासक जिसने जोधपुर की स्थापना की, तो राव जोधा ने की थी जोधपुर राज्य की स्थापना और मेहरानगढ़ का किला भी राव जोधा ने ही बनवाया था। नेक्स्ट है, मेवाड़ राज्य की नींव किसके द्वारा डाली गई? तो बप्पा रावल के द्वारा डाली गई थी मेवाड़ राज्य की नींव। नेक्स्ट है, चौहानों का प्रथम शासक कौन था? तो वासुदेव था पहला शासक चौहानों का। नेक्स्ट है, किस सैनिक को भग्नावेश कहा जाता है? तो राणा सांगा को कहा जाता है भग्नावेश। नेक्स्ट है, झाड़शाही सिक्के किस राज्य से संबंधित है? तो जयपुर राज्य से संबंधित है झाड़शाही सिक्के। नेक्स्ट है, राजस्थानी स्थापत्य कला का जनक किसे कहा जाता है? तो रामा को कहा जाता है। नेक्स्ट है, कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है तो काली चूड़ियां है कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ। नेक्स्ट है, पंचकुंड पुष्कर मृगवन की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में की गई थी पुष्कर में पंचकुंड पुष्कर मृगवन की स्थापना। नेक्स्ट है, कोपेन के अनुसार जलवायु को चार भागों में कब बांटा गया? तो 1918 ईस्वी में बांटा था कोपेन ने जलवायु को चार भागों में। नेक्स्ट है, राजस्थान का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो माउंट आबू है सबसे ज्यादा वर्षा वाला स्थान। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक गर्म जिला कौन सा है? तो चूरू है सबसे गर्म जिला राजस्थान में। नेक्स्ट है, राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्रता वाला जिला कौन सा है? तो झालावाड़ है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे छोटा दिन कब होता है? तो 22 दिसंबर को होता है सबसे छोटा दिन राजस्थान में। नेक्स्ट है, जून माह में सूर्य किस जिले पर लंबवत चमकता है? तो बांसवाड़ा जो जिला है उसमें लंबवत चमकता है सूर्य जून माह में। नेक्स्ट है, मावठ क्या है? तो राजस्थान में जो शीत ऋतु में जो वर्षा होती है उसे मावठ कहते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान किस ताप कटिबंध में आता है? तो उष्ण कटिबंधीय कटिबंध में, उष्ण शीतोष्ण कटिबंध में आता है राजस्थान। नेक्स्ट है, राजस्थान में जून माह में न्यूनतम वायु दाब किस जिले में संभावित है? तो जैसलमेर जिले में है न्यूनतम वायु दाब जून माह में। नेक्स्ट है, पुरवाई कौन सी हवा है? तो बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी हवाएं होती है उन्हें पुरवाई कहा जाता है। नेक्स्ट है, सीरावन किसे कहते हैं? तो कृषकों का जो सुबह का भोजन होता है उसे सीरावन कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रचलित प्रथा मृत्यु भोज को क्या कहते हैं? तो इसे मोसर कहा जाता है। जो मृत्यु के बाद में जो भोजन कराया जाता है उसे मोसर कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वप्रथम वर्ष 1833 में किस राज्य ने कन्यावध को अवैध ठहराया? तो कोटा राज्य ने सबसे पहले ठहराया था 1833 ईस्वी के अंदर कन्यावध को अवैध। नेक्स्ट है, राजस्थान में किस वर्ष में सती प्रथा को जयपुर रियासत में गैर कानूनी घोषित किया? तो अठारह ईस्वी में किया था सती प्रथा को जयपुर रियासत में गैर कानूनी घोषित किया था। नेक्स्ट है, किस संस्कार के पश्चात ब्रह्मचार्य आश्रम की शुरुआत होती है? तो उपनयन संस्कार की बात होती है ब्रह्मचार्य आश्रम की शुरुआत। नेक्स्ट है, किस संस्कार किस संस्कार को यज्ञोपवीत संस्कार भी कहते हैं? तो उपनयन संस्कार को कहते हैं यज्ञोपवीत संस्कार भी। नेक्स्ट है, कौन सा संस्कार मनुष्य जीवन का अंतिम संस्कार माना जाता है? तो अंत्येष्टि माना जाता है अंतिम संस्कार। नेक्स्ट है, आदिवासी लोगों में लीला मौर्य संस्कार किससे संबंधित है? तो विवाह से संबंधित है लीला मौर्य संस्कार आदिवासी लोगों में। नेक्स्ट है, राज दरबार की पंक्तिबद्ध तरीके से बैठने की रीति को क्या कहा जाता है? तो इसे मिशल कहा जाता है, जो कि राज दरबार होता है उसमें पंक्तिबद्ध लोग बैठते हैं, तो इस जो बैठने का जो तरीका है इसे मिशल कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वप्रथम किस रियासत ने सती प्रथा को गैरकानूनी घोषित किया? तो बूंदी रियासत ने किया था सबसे पहले सती प्रथा को गैरकानूनी घोषित। नेक्स्ट है, देश में पहली डबल सटे कंटेनर ट्रेन का शुभारंभ कब हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है तेईस मार्च 2006 ईस्वी को हुआ था डबल सटे कंटेनर ट्रेन, मतलब एक जो कंटेनर है उसके ऊपर एक और कंटेनर, मतलब डबल कंटेनर रख के कोई रेलगाड़ी लेके जाती है तो उसे क्या बोलते हैं? डबल सटे कंटेनर ट्रेन कहते हैं। और इसका सबसे पहले शुभारंभ तेईस मार्च 2006 ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट है, ब्रह्मगुप्त अनुसंधान एवं विकास केंद्र किस जिले में है? तो ये जोधपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थान निवेश प्रोत्साहन बोर्ड का गठन कब किया गया? तो 9 जून 2009 ईस्वी को किया गया था राजस्थान में निवेश प्रोत्साहन बोर्ड का गठन। नेक्स्ट है, कांच पर सोने की सूक्ष्मता चित्रांकन की कला कहलाती है, तो इसे थेवा कला कहते हैं। नेक्स्ट है, लकड़ी का नक्काशीदार फर्नीचर क्या कहला बनता है? तो ये बाड़मेर जिले के अंदर बनता है, जो लकड़ी पर है वो नक्काशीदार फर्नीचर। नेक्स्ट है, आजम प्रिंट के लिए प्रसिद्ध है, तो आकोला चित्तौड़गढ़ फेमस है आजम प्रिंट के लिए। नेक्स्ट है, राजस्थान स्टेट केमिकल्स वर्कर्स किस स्थान पर स्थित है? तो डीडवाना में स्थित है स्टेट केमिकल वर्कर्स। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार का उपक्रम इंस्ट्रूमेंट लिमिटेड स्थित है, तो ये कोटा में स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थान में दूसरे एग्रो फूड पार्क की स्थापना कहाँ की गई है? तो ये बोरानाडा जोधपुर में की गई है दूसरे एग्रो फूड पार्क की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रसिद्ध हस्तकला ब्लू पोटरी का उद्भव कहाँ से हुआ है? तो पर्शिया फारस से हुआ है ब्लू पोटरी का उद्भव राजस्थान में। नेक्स्ट है, जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक संत कौन है? तो जसनाथ जी है जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक संत। नेक्स्ट है, विश्नोई संप्रदाय की प्रमुख पीठ कौन सी है? तो मुकाम तलवा जो कि बीकानेर में स्थित है वह मुख्य पीठ है विश्नोई संप्रदाय की। नेक्स्ट है, लालदासी संप्रदाय के प्रवर्तक संत कौन है? तो संत लालदास जी है लालदासी संत संप्रदाय के प्रवर्तक संत। नेक्स्ट है, राम स्नेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ कौन सी है? तो शाहपुरा भीलवाड़ा है, जिसकी संस्थापक संत रामचरण जी ने की थी। यही राम स्नेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ है जो कि शाहपुरा में स्थित है। नेक्स्ट है, निरंजनी संप्रदाय के संत प्रवर्तक कौन थे? तो संत हरिदास जी थे निरंजनी संप्रदाय के संत प्रवर्तक। नेक्स्ट है, रामानंद संप्रदाय के संत प्रवर्तक कौन थे? तो संत श्री कृष्णदास जी थे, जिनकी पीठ गलता जी जयपुर में स्थित है। यही रामानंद संप्रदाय के प्रमुख प्रवर्तक संत थे। नेक्स्ट है, निम्बार्क संप्रदाय के प्रवर्तक संत कौन थे? तो आचार्य निम्बार्क जी थे निम्बार्क संप्रदाय के प्रवर्तक संत। नेक्स्ट है, चरणदासी पंथ के प्रवर्तक संत कौन थे? तो चरणदास जी थे चरणदासी पंथ संप्रदाय के प्रवर्तक संत। नेक्स्ट है, दादू पंथ की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? तो नारायणा जयपुर में स्थित है दादू पंथ की प्रमुख पीठ। नेक्स्ट है, राम स्नेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? तो ये रेण में स्थित है राम स्नेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ। नेक्स्ट है, किस बोली को भीलों की बोली कहा जाता है? तो बागड़ी बोली को कहा जाता है भीलों की बोली। नेक्स्ट है, राजस्थानी भाषा में पाथल और पीथल रचना किसने की थी? तो कन्हैयालाल सेठिया ने की थी पातल और पीथल रचना राजस्थानी भाषा में। नेक्स्ट है, अकबर के नवरत्नों में राजस्थान के कौन से कवि थे? तो अबुल फजल थे राजस्थान के कवि अकबर के नवरत्नों में। नेक्स्ट है, क्रांतिकारी रचना चेतावनी रा चुटिया की रचयिता कौन थे? तो केसरी सिंह बारहठ के द्वारा लिखा गया है चेतावनी रा चुटिया, जो कि एक क्रांतिकारी रचना है। नेक्स्ट है, हिंदी में एक, एक राजदरबारी कवि की श्रृंगार रस में प्रसिद्ध कृति है, तो सस्सई है, जो कि श्रृंगार रस की प्रसिद्ध कृति है। नेक्स्ट है, राजपूताने का अबुल फजल है तो मुहणोत नैन्सी को कहते हैं राजपूताने का अबुल फजल। नेक्स्ट है, हरिकेली नाटक के रचयिता कौन थे? तो विग्रहराज थे हरिकेली नाटक के रचयिता। नेक्स्ट है, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई थी राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना। नेक्स्ट है, भारतीय लोक कला मंडल कहाँ पर स्थित है? तो उदयपुर जिले में स्थित है भारतीय लोक कला मंडल। नेक्स्ट है, राजस्थानी अभिलेखागार कहाँ स्थित है? तो ये बीकानेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थानी भाषा की लिपि महाजनी की उत्पत्ति कहाँ से मानी जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है डॉक्टर ग्रियर्सन ने नागर अपभ्रंश से मानी जाती है, यानी जो नागर अपभ्रंश है उससे मानी जाती है राजस्थानी भाषा की लिपि महाजनी की उत्पत्ति। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक भाषा बोली जाती है तो मारवाड़ी बोली जाती है। नेक्स्ट है, राजस्थानी साहित्य का स्वर्ण काल कब से कब माना जाता है? तो 1700 से लेकर 1900 ईस्वी तक माना जाता है स्वर्ण काल राजस्थानी साहित्य का। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रथम भाषा सर्वेक्षक किसे कहा जाता है? तो जॉर्ज मैकलिस्टर को कहा जाता है प्रथम भाषा सर्वेक्षक। नेक्स्ट है, राजस्थानी भाषा का मानक रूप किस बोली को कहा जाता है? तो मारवाड़ी बोली को कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में भीलों की बोली कौन सी है? तो भीली, बागड़ी और वागड़ी, ये तीनों प्रकार की बोली है राजस्थान में भीलों की। नेक्स्ट है, सन 1961 की जनगणना के अनुसार डॉक्टर आर सी निगम के अनुसार राजस्थान में कितनी बोलियां हैं? तो तिहत्तर प्रकार की बोलियां बोली जाती है राजस्थान में जनगणना रिपोर्ट 1961 के अनुसार। नेक्स्ट है, झड़शही बोली किन क्षेत्रों में बोली जाती है? तो यह जयपुर, किशनगढ़, टोंक और लावा जो क्षेत्र है, इन चारों क्षेत्रों में बोली जाती है झड़शही बोली। नेक्स्ट है, सूर्यमल मिश्रण की रचनाएं किस भाषा में है? तो हाड़ौती बोली में है। नेक्स्ट है, मरु भाषा का संयुक्त क्षेत्र बताइए। तो शेखावाटी तथा सिरोही क्षेत्र है मरु भाषा का संयुक्त क्षेत्र। नेक्स्ट है, संत दादू ने अपने साहित्य की रचना किस भाषा में की है? तो ढूंढाड़ी और झड़शही भाषा में की है संत दादू के द्वारा अपने साहित्य की रचना। नेक्स्ट है, माउंट आबू का युद्ध कब हुआ? तो 1178 ईस्वी में हुआ था माउंट आबू का युद्ध। नेक्स्ट है, बिचौड़ बूंदी का युद्ध कब हुआ? तो ये 1745 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है, राजमहल का युद्ध किसके बीच हुआ? तो ईश्वर सिंह और माधो सिंह के बीच में हुआ था राजमहल का युद्ध। नेक्स्ट है, मतीरे की राड का युद्ध किसके बीच हुआ और इसमें किसकी जीत हुई? तो ये अमर सिंह राठौड़ और करण सिंह के बीच में हुआ था और इसमें अमर सिंह की जीत हुई थी मतीरे के राड के युद्ध में। नेक्स्ट है, सारंगपुर का युद्ध कब हुआ? तो चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था सारंगपुर का युद्ध। नेक्स्ट है, खतौली का युद्ध कब हुआ? तो ये 1518 ईस्वी में हुआ था खतौली का युद्ध। नेक्स्ट है, रणथंभौर का युद्ध किसके बीच हुआ? तो हम्मीर चौहान और अलाउद्दीन खिलजी के बीच में हुआ था रणथंभौर का युद्ध। नेक्स्ट है, राजस्थान की थर्मापोली के नाम से किस युद्ध को जाना जाता है? तो हल्दी घाटी के युद्ध को जाना जाता है राजस्थान की थर्मापोली के नाम से। नेक्स्ट है, दत्ताणी का युद्ध कब हुआ? तो पंद्रह ईस्वी में हुआ था दत्ताणी का युद्ध। नेक्स्ट है, तराइन का प्रथम युद्ध में किसकी विजय हुई? तो पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का निर्माण किसने प्रारंभ करवाया? तो इल्तुतमिश ने प्रारंभ करवाया था ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का निर्माण। नेक्स्ट है, राजस्थान का जिब्राल्टर किस किले को कहा जाता है? तो तारागढ़ का किला है जो कि अजमेर में है, इसे राजस्थान का जिब्राल्टर कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान का वह अभ्यारण्य जो जंगली मुर्गे के लिए प्रसिद्ध है, तो माउंट आबू अभ्यारण्य फेमस है जंगली मुर्गे के लिए। नेक्स्ट है, राजस्थान का प्रथम मंदिर जिसमें तिथि अंकित है, तो ये शीतलेश्वर महादेव का मंदिर है जो कि झालावाड़ में स्थित है, जिसमें तिथि अंकित है। नेक्स्ट है, बिंदोरी क्या है? तो झालावाड़ का प्रमुख गेर शैली होली का जो नृत्य है उसे बिंदोरी कहा जाता है। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन आलम शाह कहाँ स्थित है? तो ये तिजारा में स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थान का नंदन कानन कहा जाता है, तो सिलीसेढ़ झील को कहा जाता है राजस्थान का नंदन कानन। नेक्स्ट है, पूर्वी राजस्थान का कश्मीर किस जिले को कहा जाता है? तो अलवर जिले को कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में छत्र विलास उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये कोटा में स्थित है। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रथम लोक अदालत कहाँ स्थापित की गई? तो कोटा में स्थापित की गई थी 1975 ईस्वी में प्रथम लोक अदालत। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रत्येक जिले में सरकारी बैंक का नाम क्या है? तो केंद्रीय सरकारी बैंक है, प्रत्येक जिले में जो सरकारी बैंक है उसका नाम। नेक्स्ट है, केशव राय पाटन शुगर मिल्स की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में की गई। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकारी शिक्षा एवं प्रबंध संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये जयपुर जिले में स्थित है राजस्थान सहकारी शिक्षा एवं प्रबंध संस्थान। नेक्स्ट है, राजस्थान राज का उद्घाटन कब और कहाँ किया गया? तो नागौर में किया गया, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को किया गया और पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, सहकारी शताब्दी वर्ष कब मनाया गया? तो 2004 ईस्वी में बनाया गया। नेक्स्ट है, पंचायतों को संवैधानिक आधार दिया गया तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा दिया गया पंचायतों को संवैधानिक अधिकार। नेक्स्ट है, जनगणना संघ सूची का विषय है जो संविधान की किस अनुसूची में दर्ज है? तो ये सातवीं अनुसूची में दर्ज है कि जनगणना संघ सूची का विषय है। नेक्स्ट है, किस वर्ष की जनसंख्या के इतिहास में महाविभाजन वर्ष कहा जाता है? तो 1921 की जो जनगणना थी उसे महाविभाजक वर्ष कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान विद्यापीठ की स्थापना कब की गई और कहाँ स्थित है? तो उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में की गई थी और यह उदयपुर जिले में स्थित है राजस्थान विद्यापीठ। नेक्स्ट है, केंद्रीय ऊंट अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये जोहड़बीड़ में स्थित है केंद्रीय ऊंट अनुसंधान संस्थान। नेक्स्ट है, मेवाड़ का मैराथन किसे कहा जाता है? तो दिवेर के युद्ध को कहा जाता है मेवाड़ का मैराथन। नेक्स्ट है, जाट वंश का 18वीं शताब्दी के मध्य में किन विभागों पर आधिपत्य रहा? तो भरतपुर और धौलपुर इन विभागों पर आधिपत्य रहा जाट वंश का 18वीं शताब्दी में। नेक्स्ट है, राजपुताना को किस राजघराने नए प्रजामंडल का संरक्षक दे रखा है? तो झालावाड़ का संरक्षक दे रखा है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय लॉ यूनिवर्सिटी राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो ये जोधपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, जावर खान किस जिले में स्थित है? तो ये उदयपुर जिले में स्थित है और यहाँ पर हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने अपना प्लांट लगा रखा है और यहाँ पर जिंक और लेड दो पदार्थ निकाले जाते हैं। ये पूरा माइनिंग एरिया है। नेक्स्ट है, राजस्थान की पहली रेल बस कहाँ से प्रारंभ की गई? तो ये मेड़ता सिटी से प्रारंभ की गई थी। नेक्स्ट है, Chambal fertiliser and chemical industry स्थापित है, तो ये गडेपान में स्थित है। नेक्स्ट है, गुरुद्वारा बुड्ढा जोहड़ किस जिले में स्थित है? तो ये श्री गंगानगर जिले में स्थित है और सिख धर्म का ये पवित्र स्थान है। नेक्स्ट है, राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम कब, कहां और किसने किया? तो सर्वप्रथम कर्नल जेम्स टोड ने सर्वप्रथम किया था। Annals and activity of Rajasthan में अठारह ईस्वी में राजस्थान शब्द का प्रयोग किया था कर्नल जेम्स टोड के द्वारा। नेक्स्ट है, अजमेर की तारागढ़ पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? तो आठ सौ तिहत्तर मीटर है अजमेर की तारागढ़ पहाड़ी की ऊंचाई। नेक्स्ट है, पर्यावरण नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो राजस्थान राज्य है जिसने सबसे पहले पर्यावरण नीति बनाई है। नेक्स्ट है, बंद बरेठा अभ्यारण्य को किस उपनाम से जाना जाता है? तो परिंदों के घर के नाम से जाना जाता है बंद बरेठा अभ्यारण्य को। नेक्स्ट है, भारत में पहला जंतुआलय कब और कहाँ स्थापित किया गया? तो मद्रास में स्थापित किया गया और 1855 ईस्वी में स्थापित किया गया। नेक्स्ट है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहते हैं? तो गोडावन है उसे कहते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से। नेक्स्ट है, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी के अंदर हुई थी प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत। नेक्स्ट है, कोटा जंतुआलय कब स्थापित किया गया? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया गया कोटा जंतुआलय स्थापित। नेक्स्ट है, बास्केटबॉल को राजस्थान के राज्य खेल का दर्जा कब मिला? तो 1948 ईस्वी में मिला राज्य खेल का दर्जा बास्केटबॉल को। नेक्स्ट है, राजस्थान के बाघों का जच्चा घर किस अभ्यारण्य को कहा जाता है? तो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को कहा जाता है जच्चा घर बाघों का। नेक्स्ट है, रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क को राजस्थान के प्रथम राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब मिला? तो 1 नवंबर 1980 को मिला था राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क को। नेक्स्ट है, बाघ शिखर सम्मेलन आयोजित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो राजस्थान राज्य है जिसने अक्टूबर नवंबर 2010 को सबसे पहले बाघ शिखर सम्मेलन आयोजित किया था। नेक्स्ट है, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है तो रिकेटिस रोग हो जाता है विटामिन डी की कमी से, और विटामिन डी आपको सूर्य की धूप से मिलता है। नेक्स्ट है, सीज की फुल फॉर्म है तो एस का मतलब होता है सोलर, ई का मतलब होता है एनर्जी, ई का मतलब होता है एंटरप्राइजेज, जेड का मतलब होता है जोन। तो सोलर एनर्जी एंटरप्राइजेज जोन होता है सीज की फुल फॉर्म। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो सरदार गुरुमुख निहाल सिंह थे प्रथम राज्यपाल राजस्थान के। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो नरोत्तम लाल जोशी थे प्रथम विधानसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो हीरालाल शास्त्री थे। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे? तो इनका नाम है टीकाराम पालीवाल। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो प्रतिभा पाटिल थी। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन थी? तो सुमित्रा सिंह थी। नेक्स्ट है, विधानसभा के प्रथम मुख्य सचेतक कौन थे? तो माथुरदास माथुर थे। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला विधानसभा उपाध्यक्ष कौन थी? तो तारा भंडारी थी। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला जिला प्रमुख कौन थी? तो श्रीमती नगेंद्र बाला थी। नेक्स्ट है, विधानसभा में प्रतिपक्ष की प्रथम नेता कौन थे? तो कुंवर जसवंत सिंह थे प्रतिपक्ष के प्रथम नेता। नेक्स्ट है, सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो टोंक है, जहां पर लिंगानुपात नौ सौ पिचासी है, मतलब हजार लड़कों पर लड़कियों की संख्या नौ सौ पिचासी है। नेक्स्ट है, अनुसूचित जाति की सर्वाधिक जनसंख्या किस जिले में है? तो ये जयपुर जिले में है। नेक्स्ट है, जनगणना 2011 में राजस्थान का लिंगानुपात में देश में कौन सा स्थान है? तो देश में 21वां स्थान है राजस्थान का लिंगानुपात के मामले में। नेक्स्ट है, वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में औसत जनसंख्या घनत्व था तो एक सौ पैंसठ था औसत जनसंख्या घनत्व 2001 की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट है, राजस्थान में वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर कितनी है? तो ये sixty seven point zero six percent है साक्षरता दर 2011 की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट है, मानव विकास सूचकांक के अनुसार राजस्थान राज्य का सर्वाधिक पिछड़ा जिला है तो डूंगरपुर जिला है, और सूचकांक में कितने अंक मिले हैं? पॉइंट फोर फाइव सिक्स इसको अंक मिले हैं एक में से। नेक्स्ट है, राज्य में जनजातीय आबादी का सर्वाधिक केंद्र युक्त संभाग है तो उदयपुर संभाग है। नेक्स्ट है, जनसंख्या पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तो 1978 ईस्वी में हुई थी जनसंख्या पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या है? तो श्री गंगानगर जिले में है। नेक्स्ट है, किसके नाम पर साक्षरता क्षेत्र में राष्ट्रीय स्तरीय पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो कालीबाई, जो कि एक छात्रा थी जिसने अपने अध्यापक की रक्षा के लिए अपने प्राणों की न्यौछावर किया था, उसके नाम पर दिया जाता है साक्षरता के क्षेत्र में राज्य स्तरीय पुरस्कार। नेक्स्ट है, आबुआ में विद्रोह कब किया गया था? तो अगस्त अठारह सौ सत्तावन में किया गया था। नेक्स्ट है, हीरालाल शास्त्री ने कब जयपुर दिवस मनाने की घोषणा की? तो 12 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को घोषणा की थी जयपुर दिवस मनाने की। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य समिति किस स्थान से संबंधित है? तो ये भरतपुर स्थान से संबंधित है। नेक्स्ट है, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब की गई? तो 1919 ईस्वी में की गई राजस्थान सेवा संघ की स्थापना। नेक्स्ट है, किस कानून को बीकानेर का काला कानून कहा जाता है? तो सार्वजनिक सुरक्षा कानून को कहा जाता है बीकानेर का काला कानून। नेक्स्ट है, मारवाड़ी यूथ लीग की स्थापना कब की गई? तो 10 मई 1931 को की गई थी मारवाड़ी यूथ लीग की स्थापना। नेक्स्ट है, सर्वहितकारिणी वाचनालय की स्थापना कब की गई? तो इसकी पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को स्थापना की गई सर्वहितकारी वाचनालय की स्थापना। नेक्स्ट है, आचार सुधारिणी सभा की स्थापना कब, कहां और किसने की? तो धौलपुर में की, 1910 ईस्वी में की गई और यमुना प्रसाद वर्मा द्वारा इस संगठन की स्थापना की गई जिसका नाम है आचार सुधारिणी सभा। नेक्स्ट है, जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना कब और किसने की? तो 1907 ईस्वी में की, अर्जुन लाल सेठी के द्वारा की गई जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना। नेक्स्ट है, वीर भगत सभा की स्थापना कब और किसने की? तो 1910 ईस्वी में की गई और गोपाल सिंह खरवा व केसरी सिंह बारट इन दोनों ने मिलकर की गई थी। कौन कौन था? गोपाल सिंह खरवा और केसरी सिंह बारट ने की वीर भारत सभा की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार ने प्रदेश में पहली कृषि नीति को मंजूरी कब दी? तो 26 जून 2013 ईस्वी को दी गई थी पहली कृषि नीति को मंजूरी। नेक्स्ट है, जयपुर का टर्मिनल मार्केट कहा जाता है? तो मुहाना मंडी को कहा जाता है जयपुर का टर्मिनल मार्केट। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार द्वारा राज्य की प्रथम पुष्प मंडी कहाँ पर है? तो पुष्कर अजमेर में है प्रथम पुष्प मंडी। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना 6 जून 1974 को की गई थी कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना। नेक्स्ट है, किसान सेवा केंद्र की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो जोधपुर में की गई और उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में की गई। नेक्स्ट है, सहकारी कृषक ज्योति योजना कब प्रारंभ की गई? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रारंभ की गई सहकारी कृषक ज्योति योजना। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना कब की गई? तो 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को स्थापना की गई राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ लिमिटेड की स्थापना कब की गई? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को की गई राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ लिमिटेड की स्थापना। नेक्स्ट है, ब्राउन क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? तो ये बेकरी, चॉकलेट और चार्ज के उत्पादन से संबंधित है ब्राउन क्रांति। नेक्स्ट है, मूंगफली का वानस्पतिक नाम क्या है? तो इसका नाम है आर्चिज हाइपोगिया है मूंगफली का वानस्पतिक नाम। नेक्स्ट है, अब देख लेते हैं दोस्तों जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय जो राजपूत रियासत थी उनके पॉलिटिकल एजेंटों के नाम आपको याद करा देता हूं दोस्तों। तो जोधपुर जो रियासत थी उसका पॉलिटिकल एजेंट था जेम मोनसन, कोटा का पॉलिटिकल एजेंट था मेजर बर्टन, भरतपुर का पॉलिटिकल एजेंट था मॉरिसन, जयपुर का पॉलिटिकल एजेंट था ईडन, उदयपुर का पॉलिटिकल एजेंट था शारवर्स और सिरोही का पॉलिटिकल एजेंट था जेडी होल। तो इस प्रकार से एक आधी क्वेश्चन इसमें से भी आ जाता है दोस्तों। तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो पसंद आया दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर भी कर दीजिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you दोस्तों।